So guys, जैसे मैंने इस वीडियो में कहा था कि मैं एक series start कर रहा हूँ जिसमें हम एक job block create करेंगे तो अब finally इस वीडियो में हम starting से एक block create करेंगे और फिर उस ब्लाग में जितने भी settings होंगे वो सारे settings भी हम करेंगे इसके साथ साथ हम अपने block पर इस template को भी install करेंगे जैसे कि आप इस template को देख सकते हैं इसी तरह से हमें अपने block को भी customize करना होगा तो ये भी हम इसी वीडियो में करेंगे सबसे पहले हम block create करेंगे फिर ब्लाग में जितने भी settings होंगे वो करेंगे और उसके बाद हम इस वाले template को अपने block पर install करेंगे बट ये साब करने से पहले गाईस अगर आपने ये वीडियो नहीं देखी आप इस वाले वीडियो पे आए हैं तो पहले आप इस वाले वीडियो को देख ले इसका link मैंने description में दिया होगा और इस topic पर मैंने एक playlist बनाई है तो उस playlist का link पर आपको description में मिल जाएगा क्योंकि बीच में यार मैं कुछ और वीडियो भी upload करूँगा तो आपको problem हो सकती है अगर आपको सिरफ यही topic वाले वीडियो देखनी है तो आप playlist को check out कर सकते हैं तो आप चलिए अपने topic की तरफ बढ़ते हैं guys तो जैसे कि यार मैं आपको हर बार नहीं कहूंगा कि आप इस topic पर काम करें आपकी मर्जी अपनी है मैंने भी इस पर काम करना start कर दिया है और आप भी इस पर काम कर सकते हैं पिर से आपको कह रहा हूँ अगर आप इस वीडियो पर new है तो आप इस वीडियो को देख ले मैंने कुछ जादा इस वीडियो में नहीं बताया बढ़ हाँ आपको तोड़ा बहुत knowledge हो जाएगा कि हम क्या कर रहे हैं ठीक है तो यहाँ पर जैसे कि आप देख सकते हैं मैंन आप वर्क होग या फाइवर होगया उस पर जो jobs post होते हैं वही आपको लेके यहाँ पर अपने ब्लॉग पर पोस्ट करना है विजिटर आपके ब्लॉग पर आएगा और आपकी ब्लॉग पर अगर उसको वो जॉग पसंद आता है वो अपलाई करना चाहता है तो आप उसको वीडियो में आपको दिखाया भी है और अब भी आपको दिखा देता हूं और मैं आपको इस साइट और एक और साइट है इसकी अर्निंग भी आपको मैं बता देता हूं क्योंकि मेरे पास फुद मिलियन में ट्रापिक आया है मैं बहुत अरसे से काम कर रहा हूं तो मुझे पता है कि Adsense से कितनी earning होती है कितने views में ठीक है क्योंकि यार अगर आपने भी काम किया है तो आपको भी थोड़ा बहुत knowledge तो होगा कि ये बंदा कितनी earning कर रहा है इसके पास इतना traffic है ठीक है ये देखें मेरे पास ये एक website मैंने open किया है बहुत सारे हैं लेकिन मैं जादा पीचे मेरे जैसा और आवी जैसा का एक बंदा है वो इसके पीचे काम कर रहे है भाई महनत कर रहे है अपने articles publish कर रहे है उसको इतना traffic मिल रहे है मैं आपको दिखा देता हूं यहां पर मैं आपको इस site की traffic दिखा देता हूं यह देखें 1 million visits है इस site पर ठीक है यह देखें अभी यह grow हो रहा है site ठीक है तो यहां पर आप देखें मैं आपको यह भी दिखा देता हूं ठीक है 1 million इस पर ट्राबे के आप यहां पर देख सकते हैं कि इस पर adsense की ads लगे हैं तो 1 million पर यह कम से कम 1000 dollar monthly earning कर रहे है कम से कम यह 1 million views पर adsense से 1000 dollar की earning कर रहे है यह मैंने सबसे कम आपको बता दिया ठीक है अब यहां पर यह देखें इसने यहां पर advertise on सरकारी job point तो यहां पर देखें सिरफ जो revenue होती है वो सिरफ ads से नहीं होती है ठीक है आप बैग लिंक सेल कर सकते हैं आप जो है यहां पर जो guest post होते हैं वो आप कर सकते हैं यहां पर ठीक है वह सारे औ meeting Technologies होते हैं सिरफ ads नहीं है आप dic से नहीं कर सकते हैं और यह जो topic होता है मेरी इसमें इतना earning होता है अगर आपके पास है ना investment तो आप डुमेन भी वर्टेस कर सकते हैं क्योंकि हम blogger यूज कर रहे हैं, blogger free है, free of post है, blogger में आपको posting भी free में मिल जाती है, सब कुछ free है, अगर आप wordpress पे जाएंगे तो wordpress भाई आप पागल हो जाएंगे, हर चीज के लिए आपको पैसे देने प पास कुछ comments आये थे कि कौन सा best है, खर उस topic पे नहीं जाएंगे, वीडियो जादी लंबी हो जाएगी, यह एक website है पाकिस्तान का, यहाँ पर आप देखे, इस पे डेट मिलियन व्यूज आते है, monthly ठीक है, अब यहाँ पर आप इनके व्यूज देख सकते हैं, यह डेट मि सबसे पहले ब्लॉग कर लेते हैं, और मैं आपको कुछ और भी बताऊंगा, तो वीडियो को skip ना करें, लास तक देखे, और जैसे मैं आपको बताया, प्लेलिस्ट का लिंक आपको description में मिल जेगा, तो आप प्लेलिस्ट भी देख सकते हैं, अब चलिए, यहाँ पर content की बा ना दिखा दू, तब भी आप लोग comment करोगे कि बाई starting से आपने नहीं बताया, मैंने पहले ही एक topic share किया था, उसमें मैंने just topic share किया कि आप इस पे काम करें, बहुत सरे लोग comments करें थे बाई आपने starting से नहीं बताया, blog कैसे create करते हैं, हलाके उनको खुद पता है कि कैसे create कि बट फिर भी कहते हैं, तो यार यहां पर देखें, मैंने बिल्कुल start लिया है, new account है, आपको google में blogger सेर्च करना है, blogger पे आपको आना है, जैसे आप blogger में sign in कर लेंगे, तो आपके सामने यहां पे first number आपको यहां पे, आप तो वैसे एक account में बहुत सारे blog create कर सकते हैं, ब सरकारी jobs, आप कुछ भी कर सकते हैं, आप अपने मर्जी से जो भी आप name रखना चाहें कर सकते हैं, यहां पे मैं कर रहा हूँ, सरकारी jobs मैंने यहां पे एक कर दिया, title दे दिया अपने domain का, उसके बाद जब आप next करेंगे, ठीक है, तो अब next यहां पर आपको अपना domain address, य मुझे नहीं लगता कि available होगा, किसी ने already ले रखा होगा, यह देखे, sorry this blog address is not available, यह किसी और ने ले रखा है, मैं इसके साथ एक और S लगाता हूँ, अब देखते हैं, तो अब भी यह available नहीं है, मैं एक और S लगाता हूँ, अब मैं एक example blog के लिट कर ला हूँ, मैंने already domain purchase क कर सकते हैं, एक सस्ता सा domain आप ले सकते हैं, जादे से जादा अगर आप, क्योंकि मैंने जो लिया है, वो कापी research के बाद आप एक ऐसी domain ली है, जिसकी price बहुत हाई थी और वो मैं ले सकता था, इसलिए ली है, आपको मैं, और यह नहीं है, कि मैंने high price वाली domain ली है, तो मेर मेरा यहाँ पर जो domain है, वो बन चुका है, मैं उसके बाद next पर click करता हूँ, तो next पर click करने के बाद, आप यहाँ पर भाई, क्योंकि हम first time sign in कर रहे हैं, sign up कर रहे हैं, blogger के लिए, तो यहाँ पर मुझे से पूछ रहे हैं, आपका name क्या है, जो blogger में आपको show होगा, तो मै आपका blog यहाँ पर successfully create हो गया है, अब हमें next क्या काम करने है, एक चोटे से settings है, वो हमें करनी है, ठीक है, उसके लिए आपको setting पर आना है, यह बहुत जरूरी है, यह आपको करना होगा, setting पर आने के बाद सबसे पहले हमें description देने, अब description क्या होती है, मैं आपको दिखा दे नहीं है, ठीक है, यह देखें, नीचे recovery, king blogger is tech blog, ठीक है, इस तरह से यह होता है, king blogger, यह king bloggers blogspot.domain है किसी का, ठीक है, मेरा नहीं है, यह किसे और का है, तो इसी तरह से यह आपको description होता है, यह आपको यहाँ पर देना है, तो हमारा जो है वह यहाँ पर simple है, हम about में भी यह देंगे, और यहाँ पर जो है, हम इसी को देने वाले है, ठीक है, तो आपने क्या होतो है, तो आपने डेना है, यहाँ पर सबसे पहले यह आप है description में, यह आपनई लिख देना है, कि आपको पता भी होगा इसको हम अभी नहीं करेंगे ठीक है उसके बाद आपने स्क्रोल डाउन करना है तो वही फ्री डूमेन है उसमें एच्टीटीपेस आलड़ी ओन होती है यहाँ पर एक और काम हमें बहुत जरूरी काम जो है वहाँ हमें करना होगा यहाँ पर जो कि महा जो कीवर्ड ज्यादा यूज़ करूंगा वह होंगे मेरा यहाँ पर जॉब्स ठीक है उसके बाद मैं यहाँ पर एक टैग बना दूंगा यह हो गया जॉब्स इन पाकिस्तान इसी तरह से आपने जो है बहुत सारे देने हैं ठीक है आप वन पिप्टी तक दे सकते हैं ठीक है कि बहुत सारे जितने भी search engines हैं उनको पता चल जाए कि हाँ यह ब्लॉग इस चीज़ से रिलेटेड है यह आपको जरूरी देना है MetaTags अब उसके बाद crawling and indexing है तो भाई इसको भी आपने save कर लेना है यह मैं आपको next video मैं बता दूंगा यह अभी के लिए जरूरी नहीं है क्योंकि अभी हमारे पास कोई भी article नहीं है तो मैं यह next video मैं आपको बता दूंगा इसको आपने कैसे करने customrobots.txt.com कैसे करेंगे ठीक है अब यह जो काम है enable customrobots header tags यह हमें करना है ठीक है तो इसमें सबसे पहले है मैं आपको यह प्यूर्स से करता हूँ यह देखे home pages tags के देख लो यह setting आप कर ले अपने blog की ठीक है उसके बाद post and pages takes है तो इसमें भी आपने आल और नोड़ी भी करने है जैसे हमने first वाले में किया था और उसके बाद आप save कर ले ठीक है अब google search console में भी हम next video में add करेंगे क्योंकि अब हमारे पास कोई articles नहीं है तो अब हमें add कर करेंगे तो वह earning में हम करेंगे उसके बाद ठीक है तो यह अब हमें यहां पर जितनी भी settings थी आप यहां और कुछ भी नहीं है अब last में हमारा blog यहां पर successfully create हो चुकी है यहां पर देखेंगे आपके बास new post का option है आप यहां पर post कर सकते हैं pages भी हमें create करने है privacy policy यह सब pages भ सकते हैं जितने भी अभी मैंने आपको दो साइट दिखाने हैं उन में से एक किसी का यूज कर रहे है तो यह जो है यह आप download कर सकते है प्लेस्टोर से गूगल वेबसाइच करेंगे तो आपको यह मिल जाएगा प्री वर्जन डाउनलोड कर सकते हैं मैं भी प्री वर्जन प्री वर्जन और प्रीमियम वर्जन में सिरफ इतनी सी डिफ्रेंट्स है कि आप प्रीमियम वर्जन में जो चेंज कर सकते हो और जो प्री वर्जन है उसमें यहां पर नीचे लिखा होगा कि design by blogger templates इतना ही लिखा होगा और यहां पर अगर खोई क्लिक करता है तो इनकी website पर जाएंगे ठीक है जैसे कि मैं यहां पर क्लिक करता हूं तो यह इनी ही की website यहां पर उपन होगी बस इतना सा है ठीक है बागी इसकी price जो है वो 9$ है ठीक है अगर मैं purchase कर लो तो भाई मैं आपको provide नहीं कर सकूँगा क्योंकि इनकी security मैंने इस वीडियो में बताया भी है यह बहुत हाई है तो अब यहां पर इसको install करने के लिए हमें क्या करना है मैंने इसकी प्रिवर्जन डाउनलोड की है और मैं आपको provide भी कर दूँगा ठीक है वीडियो की description मैं आपको link मिल जाएगा तो यह एक मैं आपको pile जो है upload कर दूँगा Google Drive पर ठीक है आप download करके HTML पर क्लिक करूंगा और यहां पर जो भी हमारी HTML मैंने copy की है वो यहां पर में paste करके जो मेरे पास already है वो Ctrl A करके मैं यहां से remove कर दूँगा और जो मैंने copy किया था वो Ctrl B करके यहां पर हम paste कर देंगी और यह है जो हमारा यहां पर हो गया है ठीक है आप save कर ले तो आपका template यहां पर successfully create हो चुका है तो अब यहां पर wait कर लेते हैं वही वेट करने के बाद यह processing हो रही है तो हमारा जो template है वो successfully install हो जाएगी और blog हमारा ready हो जाएगा भाई अगर आपको domain लेना है तो आप go daddy से ले सकते हैं ठीक है वरना आप प्री में भी use कर सकते हैं ऐसी बात नहीं है कि प्री में आप नहीं कर सकते या प्री में आपको traffic नहीं मिलेगी या आपको Google Adsense से approval नहीं मिलेगी हाँ इतना बात है कि कुछ जादा ad network से आपको approval नहीं मिलेगी क्योंकि कुछ ad network ऐसे हैं जो support में करते है blogspot.com को लेकिन Google Adsense से तो आपको 100% मिलेगी और इसी के साथ प्राद वाई क्योंकि हरवा हर जीए अपर जाते हैं तो प्रूब के साथ वह धी मैं दिकाा दूँगा आपको अब यहाँ पर देखें आप और यहाँ पर देख सकते हैं यह सारे लेबल्स है जैसे के jobs in India jobs in Pakistan वो labels हमें यहां पर लगाने होंगे जैसे कि यहां पर इन्होंने by default civil jobs और school teacher TGT यह इन्होंने अतने से labels लगाई है ठीक है इन labels के अंदर इन tags के अंदर फिर हमारे articles होंगे जैसे कि आपको मैं example के लिए समझा देता हूँ यह civil jobs पर आपने 10 articles publish की है तो blogger के अंदर आपके पास option होता है label का लेवल के अंदर आप उन 10 articles के अंदर civil jobs का यह लेवल यूज करेंगे तो यह आप एक tag बन जाएगा उसके बाद जब user civil jobs पर क्लिक करेंगा तो civil jobs related जितने भी articles होंगे वो आपके ब्लॉग में उस user को show हो जाएंगे ठीक है यहाँ पर आप देख सकते हैं join our facebook group join our telegram group यह सब कुछ यहाँ पर है join our whatsapp group तो भाई यह भी हम create करेंगे ठीक है क्योंकि हमने सिरफ google पर focus नहीं करना हमें group से भी traffic लेनी है facebook से भी लेनी है telegram से भी whatsapp से भी ठीक है अब यहाँ पर हम आ जाते हैं हमाई customization पर तो layout में हमें आना है सबसे पहले तो याँ पैकी टू का यह logo है तो इसमें आप अपना logo create करके भी कर सकते हैं मैं logo create करना आपको नहीं बताऊंगा वरना वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी आप google में upload आपको नहीं करनी just save कर ले आप तो यह जो आपका है यहाँ पर यह भी हट जाएगा ठीक है यह देखे यह आपका अभी सरकारी jobs वाला आपका title आ गया है यहाँ ठीक है only अब यह हो गया यहाँ पर उसके बाद यहाँ पर आती है आपका main menu ठीक है जैसे कि यहाँ पर देखे मैं कर लेता हूँ jobs in Pakistan ठीक है जो भी country जिस भी country को आप target करना चाहते है एक और बात आपको बता रहा हूँ भाई आप किसी एक country को भी target कर सकते हैं अपने blog का domain आप targeted country पर भी रख सकते हैं जैसे कि example के लिए अगर आप पाकिस्तान से कर रहे हैं तो आप अपने blog का title और domain name रखो jobs in Pakistan ठीक है अगर आप यह आलड़ी किसी ने ले रखा है तो आप साथ में कुछ भी लगा सकते हैं ठीक है इसी तरह से इंडिया में jobs in India तो यह आपका easy हो जाएगा मैं देख रहा हूं लोगों की domains होते हैं वो different होते हैं और topic different होती है तो भाई ऐसे में जो search engines होती है उनको भी समझ नहीं आ लिए होती क्या करें हम ठीक है तो यह काम भी आप जो है जरूर किया करें कि जिस भी topic पर आपकी blog है उसी topic से related domain भी होनी चाहिए ठीक है यह देखें jobs in Pakistan हो गया अभी के लिए हमने इस label में कोई article नहीं दी है तो हम इसको इसी तरह से जो है वो चोड़ेंगे बाद में इसमें हम add करेंगे वीडियो में आपको फिर में बता दूंगा ठीक है यहाँ पर हम save कर लेते हैं इसको और अब save करने के बाद जितने भी pages आप चाहो यहाँ पर आप एड कर सकते हो अब इसको मैं पर refresh कर लेता हूं तो यह देखें home मैंने गल्दी से जो remove किया है बड़ jobs in Pakistan यहाँ पर आ गया सकते हैं यह pre vergen में अब इतनी हमें इतनी customization मिल रही है तो हम pade virgin का क्या करेंगे ठीक है यह देखें लेटेस जॉब्स में यहाप लिक रहा हूं तो आपको जो भी लिकना आप इतना तो आप कर सकते हैं यह नहीं कर सकता कि आप सभी को आप जो भी बेकर रहा हूं वही आप क अगर आप यहाँ पर इस recent की जगा पर इसको रिमूब करके जो recent लिका हुआ है इसको रिमूब करके आप अपना कोई label देंगे यानि कि यह जो labels होते हैं यहाँ पर कोई भी आप लेवल देंगे तो वो उसी label की ads जो है वो शो करेगा article शो करेगा sorry ठीक है उसके बाद यहाँ आपका ads होता है ads placement आप आप ads लगा सकते हैं और यह quick navigation है तो यहाँ पर आप जो है इसको भी आपर कर सकते हैं वह यह यह वाला है ठीक है यह देखे chrono registration फार्म तो वह यहाँ पर है इसमें भी आप अपनी मर्जी से जो भी page आप add करना चाहें आप कर सकते हैं यानि कि आपके आप यहाँ पर लेबल देंगे jobs in Bangladesh तो वो आप यहाँ पर देंगे ठीक है आप मैं इसको remove कर रहा हूँ आप अपनी मर्जी से यहाँ पर pages लगा सकते हो जैसे मैंने अभी page लगाया यहाँ पर add करो उस label का यहाँ पर name दो और यहाँ पर आके label का link copy करके यहाँ पर paste कर दो त ठीक है सबसे जुरूरी यह वाला है तो इसके अंदर भी हम अपने labels लगाएंगे और पिर उन labels की ट्रैग जो है हम अपना link देगे मैं यहाँ पर एक articles publish कर लेता हूँ आपको समझ नहीं आ रही होगी पिर मुझे comment करेंगे कि समझाया नहीं है आपने तो देखे मैं यहाँ एक article simple यहाँ पर मैं test link देता हूँ और यहाँ पर इसको हम publish करेंगे this dü anneseいい यहाँ पर आपको अपना लेबल आं चुका है जोबसी न इंडिया इसी पर मैं आएगा यह देखें टैस्ट आ घ्याल तक और इसी तरह से आप यहां पर यह जो चल ही आ य। आ इस सकते हैं तो है यहाँ पर आपने ऑना है लिए और मैंने के बाद बहुत इस लिए इसी हम यूजी वरना यापनी अप obrazen रोग्या वरना या जाते हैं तो यहांपर क्लिक करते हैं बाई ट्रेंडिंग होस्ट लिस्ट ए पर ठीक है आपको त्री लिस्ट एड़ करने देखे एक दू तीन लिस्टों में आप जितने चाहूं पेजिस एड़ कर सकते हो आप देखे यह इस तरह से गुम रहे फिर यह एक ही डिरेक्शन में चलेगा ठीक है तो यह यहां पर आप देखे मैं क्या करता हूँ मैं यहां पर जो इसको मैंद्ध कर लेता हूँ हरु यह कुछ seul ब्र बात हम के अंदर हमने यह लेवल हैं आप gozee करें अभी के लिए इस लेवल के लिए सिर्फ एक आर्टिकल है अगर मैं दوسरा आर्टिकल पबिश कर दूऀ उस-पर इक इंडिया दो लेकिन आपने सेम लेबल देना है गलती से अगर आपने कैपिटल में लिजटते में ही अपिकि एग जो है लेबल बन चुका है अब इसी लेबल का मैं यहाँ पर लिंक दे देता हूँ ठीक है और इसको मैं सेब कर लेता हूँ भई अब हम यहाँ पर देख लेते हैं भई आ जाते हैं हम अपने ब्लॉग पर और अब देखे यहाँ पर कहीं पे शो होगा ठीक है यह इसी के को अगर सही तरीके से समझाना स्टार्ट कर दूं तब भी वीडियो बहुत जादा इससे भी जादा लंबी हो जाएगी फिर ठीक है तो यहाँ पर इन तीनों को मैं डिलीट कर लेता हूं और अब इसको हम दुबारा रिप्रेश कर लेते हैं भई तो अब यहाँ पर हमारा कहा देना होगा मैंने अपने ब्लॉग में कम्प्लीटली जो है वो की है यह सारी सैटिंग्स तो इसलिए मैं आपको यह दिखा रहा हूं पाकि ऐसी बात नहीं है कि यहाँ पर कोई प्रॉब्लम है या जो भी ठीक है तो अब यहाँ पर इसको प्रेश कर लेते हैं यह देखिए यहाँ पर हमें वेड़ करना होगा अगलती से हमें दूबारा यह एड़ कर दिया यह देखिए या की डियरिक्शन में आ रहा है इसलिए इसमें टाइम लग रहा था आने में क्योंकि हमने अभी दो लगा यह इसमें आपको जादा लगाने होंगी तो अब अगर इस पे प्लिक करेंगे तो आप अपनी मर्जी से जितना शो करना चाते हो अगर आप चाहिए कितने शो होनी चाहिए वो भी आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं जितने आप चाहो वह यहाँ पर इस बोक्स के अंदर शो होंगे उसके बाद नोटेस बोड है तो भाई आप समझ चुके से आपको पेजिस एड करने लेबिल्स ठीक है आपको लेबिल्स एड करने जितने भी आपके पास लेबिल्स बनेंगे वो सभी लेबिल्स आपको एड करने बाई अगर आप चाहो ना तो आप एक ही दिन में बहुत सारे आर्टिकल्स पब्लिश कर सकते हो क्योंकि इतने कम और short articles होते हैं तो आपके पास बहुत जल्दी बहुत सारी content आपकी ब्लॉग जो है वो बर जाईए यहाँ पर आप सारे लेबिल्स पर आप एड़ कर देंगे different colors में यह yellow color में है इस तरह से different colors में शो होंगे यह हमारा article जो हमने publish किया है ठीक है अब उसके बाद जो main futures है यह यहाँ पर जो हमें क्या करना है भाई यह बात भी इस चीज़ को अब दियान से देख लो अब यहाँ पर तो सबसे पहले यह देखे गौर्ड़नमेंट जॉब्स है Indian Army Jobs है सबसे पहले आपको यह name change करने है आपने जो labels use की है उसी labels की साफ़ से आप इसको change करें जो पर्स नमबर वाले हैं इसको हम जो है वो change नहीं करेंगे all state jobs इसको ऐसे हम रहने देते हैं ठीक है या all इसको आप ऐसे रहने दे उसके बाद government jobs आते हैं तो यहाँ पर आप लिख सकते हैं jobs in Pakistan jobs in India जो भी आपकी label है ठीक है jobs in India jobs in Pakistan यह मेरे एक label हो गया ठीक है और यही label मैंने यूज किया है अभी अपने articles के अंदर ठीक है आपको different use नहीं करना और पिर इसी label को आप copy करें और यहाँ पर जो recent लिखा हुआ है recent का मतलब यह है सभी में recent आपको show करेग है कि recent jobs, recent posted jobs ठीक है और यह जो है उसके बाद जो show होगा इसमें हमने jobs in India कर दिया और जो recent लिखा हुआ है ना इसको हम remove कर लेंगे और जो भी हमारा label है इस label के अंदर जितने भी articles होंगे ना वो अब यहाँ पर show होना start हो जाएंगे मैं इसको save कर लेता हूँ अब यहाँ पर यह error show कर रहा है क्योंकि अभी जो है हमने label का नाम सभी से नहीं दिया और इस label के अंदर अभी सिर्फ एक article है ठीक है यह देखे अभी show नहीं कर रहा है आपर error दिखा रहे आपको ठीक है यह हमने यहाँ पर दिया इसी तरह से यह सारे pages आपको इसी तरह से कर लेना है ठीक है यहाँ पर आचा यहाँ पर देखो यह जो यह आप लिखा हुआ है इसको आप अपनी मर्जी से हिंदी में या उर्दू में लिख सकते हैं अपने blog के बारे में बता सकते हो ठीक है और नीचे जो लिखा हुए भाई इसी को भी आप इसी तरह से यहाँ पर चेंज करेंगे ज यह pages आप create कर ले अगर आप कर सकते हो ठीक है और मैं आपको वीडियो में बता भी दोंगा कि कैसे आपको create करने है ठीक है अगर आपको create करना नहीं आ रहा ठीक है यह भी हमें create करने है और यह जो about us है about us के अंदर जो भी मैंने आपको बताया था अपने description के अंदर वही आप पहे बाइडीपॉल्ट एक image लगी है, आप अपना एक image जो है अपने computer से upload करके लगा सकते हैं यहाँ पे ठीक है, जहाँ पहे पिकी true लिका हुआ है आप लगा सकते हैं उसको, और उसकी बाद putter menu है, तो putter menu पे जैसे आप click करेंगे तो यहाँ पे आपके जितने भी परवी सी policy यह pages है इन सभी pages में आप click करेंगे और अपना link यहाँ पे देंगे अभी इसमें link नहीं है ठीक है अब यहाँ पर उसके बाद जो है putter copyright है तो जैसे मैंने आपको कहा कि यह pre-version है तो pre-version में आप just इ website पर आपका website उपन ही नहीं होगा तो यह दियान से भाई कि आपने जिस्ट्रिब्यूटर से आगे जो है delete करना और यहाँ पर अपने ब्लॉक का name देने उसके बाद जैसे आप save करेंगे तो आपकी ब्लॉक का name शोगा तो वाई वीडियो इतनी थी बहुत ज्यादा लंबी ह हो चुकी है मैं उमीद करता हूं कि आपको समझ आ चुकी है जो आपको अपने ब्लॉक के बारे में एकर details देने तो author site के अंदर जैसे आपने about में दिया उसी तरह से आप यहाँ पर अपने website के बारे में लिख सकते हैं वरना आप इसे remove कर सकते हैं मैंने भी remove किया है क्योंकि